हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Gadgets Duniya में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं top five flagship phone under twenty five thousand. तो अगर आप भी एक पच्चीस हज़ार के बजट में एक बढ़िया फ्लैगशिप फ़ोन लेने की सोच रहे हैं तो वैसे तो इस बजट रेंज में आपको काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज के डिफरेंट काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, बट जिन भी फ़ोन्स को हमने अपनी इस वीडियो में बात करी है वो नॉर्मली तीस से पैंतीस हज़ार के बजट में आते हैं, बट अभी के टाइम पे आपको पच्चीस से सत्ताईस हज़ार के बजट में सारे स्मार्टफोन्स देखने को मिल जाएंगे और वो सारे स्मार्टफोन्स में आपको कमाल के फ्लैगशिप वाले फीचर्स देखने को मिलेंगे जो आपको एक फ्लैगशिप फ़ोन में देखने को मिलते हैं। सो अगर आपको एक पच्चीस हज़ार के बजट में एक फ्लैगशिप फीचर वाला फ़ोन लेना है तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और किसी भी पार्ट को मिस मत करिएगा, नहीं तो आपको पूरी जानकारी नहीं मिलेगी, जिससे आपको फ़ोन को सेलेक्ट करने में कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि आपको फ्यूचर में भी ऐसी अपडेट्स मिलती रहें। तो अगर बात करें हमारी लिस्ट के फर्स्ट स्मार्टफोन के बारे में तो वो आता है रियलमी की तरफ से Realme G T two five G smartphone. और अगर बात करें इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग की, तो तकरीबन आपको नॉर्मली ये स्मार्टफोन पैंतीस चौंतीस हज़ार का देखने को मिलता है मार्केट में, बट अभी के टाइम पे आप इसे सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार में खरीद सकते हैं और बैंक ऑफर लगा के आप इसे और सस्ता खरीद सकते हैं। अगर बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस की तो वो काफ़ी लाजवाब मिल जाते हैं इस प्राइस रेंज में, because इसमें आपको फ्लैगशिप लेवल वाले फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे पहले अगर शुरुआत करें इस स्मार्टफोन के परफॉर्मेंस से, इसके प्रोसेसर की, तो इस स्मार्टफोन में आपको मिल जाता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का प्रोसेसर, जो कि एक ऑक्टो कोर प्रोसेसर है और यहाँ पे आपको आठ जीबी की रैम सपोर्ट देखने को मिलती है। सो जिनको भी गेमिंग के लिए कोई स्मार्टफोन चाहिए वो बेशक इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं, because इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा पावरफुल चिपसेट देखने को मिल जाता है। सो आपको गेमिंग में एक स्मूथ एक्सपीरियंस फील होगा जब भी आप गेम को खेलोगे। वहीं अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस की, तो सिक्स पॉइंट सिक्स टू इंचेस की एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि ten eighty into twenty four hundred pixels की है और इसमें आपको वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है। एंड इसके अलावा आपको गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाती है, जिससे आपकी जो डिस्प्ले होगी वो स्क्रैचेस से बची रहेगी और वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। सो आपको एक स्मूथ एक्सपीरियंस फील होगा जब भी आप फोन को यूज़ करोगे। वहीं अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स की, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा लाजवाब है, because इसमें आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें पचास मेगापिक्सल के एक वाइड एंगल लेंस है जो कि एक प्राइमरी कैमरा है, जिसमें आपको ट्वेंटी एक्स तक की डिजिटल जूम सपोर्ट देखने को मिलती है। और दूसरा आपको आठ मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस देखने को मिलता है और तीसरा दो मेगापिक्सल का आपको एक इसमें माइक्रो कैमरा देखने को मिल जाता है। इसके अलावा आपको डुअल एलईडी फ्लैश देखने को मिल जाएगा। एंड अगर आप वीडियो को रिकॉर्ड करोगे फोन से तब आप मैक्सिमम फोर के क्वालिटी में थर्टी एफ पी एस पर अपनी वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर बात करें सामने वाले कैमरे की, तो सामने भी आपको एक काफ़ी अच्छा सोलह मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल लेंस देखने को मिल जाता है, जिसकी हेल्प से आप काफ़ी अच्छी सेल्फी को क्लिक कर पाओगे। और अगर आप सामने से वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो आप फुल एच डी क्वालिटी में मैक्सिमम थर्टी एफ पी एस पर अपनी वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं अगर बैटरी स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो वो भी काफ़ी अच्छे निकल के आते हैं इस स्मार्टफोन की तरफ से, because इसमें आपको फाइव थाउजेंड एम एच का एक बढ़िया बैटरी बैकअप तो मिलता ही है।
इसके साथ आपको 65 वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाती है। सो आपका जो फ़ोन है वो जल्दी तो चार्ज होगा ही और सिंगल चार्ज में काफ़ी अच्छा बैकअप आपको प्रोवाइड कराएगा। अगर बात करें इस स्मार्टफोन के खासियत की तो इस स्मार्टफोन में आपको एक यूनिक डिज़ाइन देखने को मिल जाता है और इस प्राइस रेंज में ये आपको सुपर परफॉर्मेंस देता है। तो ये तो रहे हमारी लिस्ट के फर्स्ट स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस एंड फीचर्स। अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के नेक्स्ट स्मार्टफोन की तरफ, जो कि आता है आईक्यू की तरफ से नियो सिक्स फाइव जी स्मार्टफोन। वैसे तो ये स्मार्टफोन उनतीस हज़ार का आता है, बट सेल के दौरान ही काफ़ी ज़्यादा सस्ता हो जाता है और आप इसे सेल के दौरान बैंक कार्ड ऑफर लगा के तकरीबन छब्बीस पच्चीस हज़ार में खरीद सकते हैं। और ये स्मार्टफोन्स मेनली उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा हो जाता है जिनको गेमिंग ज़्यादा करनी है, because इसमें आपको गेमिंग स्पेसिफिकेशंस काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। सो अगर बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस की, तो अगर शुरुआत करें इस स्मार्टफोन के परफॉर्मेंस से, तो इस स्मार्टफोन में आपको मिल जाता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 870 का चिपसेट, जो कि एक ऑक्टो कोर प्रोसेसर है और यहाँ पे आपको आठ जीबी की रैम सपोर्ट देखने को मिलती है। एंड वहीं अगर डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो 6.62 इंचेस की एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि ten eighty into twenty four hundred pixels की है। एंड यहाँ पे आपको वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सो यहाँ पे भी आपको एक स्क्रॉलिंग फील काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा और जब भी आप गेम खेलोगे तो वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट दिया गया है, सो आपको गेमिंग करने में भी एक स्मूथ एक्सपीरियंस फील होगा। वहीं अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स की, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा लाजवाब है, बिकॉज इसमें आपको मिलता है 64 मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल लेंस जो कि प्राइमरी कैमरा है with 10x digital zoom. And आपको दूसरा कैमरा मिलता है 8 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और तीसरा आपको यहाँ मिलता है एक 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो कैमरा और इसके अलावा आपको बैक पे एक एलईडी फ्लैश देखने को मिल जाएगी। एंड अगर आप इसके मोबाइल से वीडियो रिकॉर्ड करोगे तो आप मैक्सिमम फोर की क्वालिटी में थर्टी एफपीएस पर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। सामने वाले कैमरे की बात करें तो सोलह मेगापिक्सल का आपको सामने एक अच्छा खासा कैमरा देखने को मिल जाएगा और अगर आप सामने से वीडियो को रिकॉर्ड करोगे तो यहाँ पर से भी आप थर्टी एफपीएस पर full H D quality maximum video को रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें इस स्मार्टफोन के बैटरी स्पेसिफिकेशंस की, तो फोर्टी सेवन हंड्रेड एम एच की आपको यहाँ बैटरी देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको 80 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है। सो आपका जो फोन है वो और जल्दी चार्ज हो जाएगा as compare to Realme G T two. So आप अगर ज़्यादा जल्दी चार्ज करना चाहते हैं तो इस स्मार्टफोन की तरफ आप जा सकते हैं। बट अगर आपको ओवरऑल स्पेसिफिकेशंस में काफ़ी अच्छा फोन चाहिए तो आप बिना सोचे Realme G T two smartphone की तरफ ही जाइएगा, बिकॉज उसमें आपको काफ़ी अच्छा प्रोसेसर तो मिलता ही है एंड सिक्सटी फाइव वाट कम चार्जिंग स्पीड नहीं होती। सो ये तो रहे हमारी लिस्ट के सेकंड स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस। अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के थर्ड स्मार्टफोन की तरफ। तो थर्ड स्मार्टफोन हमारी लिस्ट का आता है पोको की तरफ से Poco F four five G smartphone. और ये स्मार्टफोन भी आपको सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार की कीमत में देखने को मिलता है। बट अभी के टाइम पे अगर आप इस बाय करने जाएंगे तो आपको ये स्मार्टफोन चौबीस पच्चीस हज़ार का मार्केट में देखने को मिल जाएगा और अगर आप बैंक कार्ड लगाएंगे तो और सस्ता आपको इस ये स्मार्टफोन देखने को मिल सकता है। तो अगर बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस की, तो परफॉर्मेंस के लिए इसमें आपको मिलता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 870 का चिपसेट, जो कि एक ऑक्टो कोर प्रोसेसर है और यहाँ पे भी आपको एक सिक्स जी बी का रैम सपोर्ट देखने को मिलता है। सो जिन भी लोगों को एक गेमिंग के लिए एक बढ़िया स्मार्टफोन चाहिए, काफ़ी सस्ता स्मार्टफोन, वो पोको एफ फोर की तरफ जा सकते हैं, बिकॉज इसमें आपको काफ़ी अच्छा प्रोसेसर देखने को मिल जाता है एंड इसमें भी आपको 120 ट्वेंटी का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सो जब भी आप गेम खेलोगे तो आपको काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस फील होगा। बात करें अगर इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस की तो 6.67 इंचेस की एक यहाँ भी आपको एक बढ़िया एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है जो कि ten eighty into twenty four hundred pixels की है। और यहाँ पे भी आपको वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है एंड गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है। इसके अलावा अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स की तो यहाँ पे भी आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है जिसमें सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है और तीसरा दो मेगापिक्सल का एक मैक्रो कैमरा आपको इसमें देखने को मिल जाता है। एंड इसके अलावा एक एलईडी फ्लैश भी आपको बैक में देखने को मिल जाती है। एंड अगर आप इस कैमरे से वीडियो को रिकॉर्ड करोगे तो आप मैक्सिमम फोर के क्वालिटी में थर्टी एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं अगर सामने वाले कैमरे की बात करें तो बीस मेगापिक्सल का आपको एक सामने कैमरा देखने को मिल जाता है। एंड अगर आप इस कैमरे से वीडियो को रिकॉर्ड करोगे तो आपकी वीडियो को आप मैक्सिमम फुल एचडी क्वालिटी में थर्टी एफपीएस पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं अगर बैटरी स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो पैंतालीस एम एच की आपको अच्छी खासी एक बैटरी देखने को मिल जाती है इस स्मार्टफोन में with sixty seven watt fast charging support. So आपका जो फ़ोन है काफ़ी जल्दी चार्ज हो जाएगा और पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी दी गई है, सो आपका बैकअप जो होगा काफ़ी अच्छा होगा। सो हाँ, ये रहे हमारी लिस्ट के थर्ड स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशंस एंड फीचर्स। अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के फोर्थ स्मार्टफोन की तरफ। तो दोस्तों फोर्थ स्मार्टफोन निकल के आता है हमारी लिस्ट का अगेन रियलमी की तरफ से, Realme G T Neo three T five G smartphone. और अगर बात करें इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग की तो तकरीबन आपको यह स्मार्टफोन इक्कीस बाईस हज़ार या तेईस हज़ार रुपीज़ में आपको यह स्मार्टफोन मार्केट में देखने को मिलेगा अभी के टाइम पे। और अगर आप सेल के दौरान लेते हैं तो बैंक ऑफर लगा के आपको ये स्मार्टफोन और सस्ता पड़ सकता है। और इस प्राइस सेगमेंट में यह स्मार्टफोन ऑलमोस्ट सभी स्मार्टफोन से बेस्ट स्पेसिफिकेशंस देता है। तो अगर बात करें इस स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशंस की तो परफॉर्मेंस से शुरुआत करेंगे इस स्मार्टफोन की, तो इस स्मार्टफोन में आपको परफॉर्मेंस के लिए मिलता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 870 का चिपसेट जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और आपको यहाँ मिल जाता है सिक्स जीबी का रैम सपोर्ट। वहीं अगर इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो सिक्स पॉइंट सिक्स टू इंचेस की एक एमोलेड डिस्प्ले आपको यहाँ देखने को मिलती है जो कि ten eighty into twenty four hundred pixels के साथ आती है। और यहाँ पे भी आपको वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सो स्क्रॉलिंग में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लैगिंग की समस्या आपको इस स्मार्टफोन में देखने को नहीं मिलेगी और गोरिल्ला ग्लास फाइव से प्रोटेक्टेड है तो आपको स्क्रैचेस की भी टेंशन नहीं लेनी है। तो अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स की तो यहाँ पे भी आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप ही देखने को मिलता है जो कि 64 मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरे के साथ आता है, जिसमें आपको 20x तक की डिजिटल जूम का सपोर्ट देखने को मिलता है। 8 मेगापिक्सल का एक दूसरा वाइड एंगल लेंस है और तीसरा दो मेगापिक्सल का एक मैक्रो कैमरा आपको इसमें देखने को मिल जाता है। इसके अलावा आपको बैक पे एक एलईडी फ्लैश देखने को मिल जाएगी। एंड अगर आप इस कैमरे से वीडियो को रिकॉर्ड करोगे तो आप मैक्सिमम फोर के क्वालिटी में थर्टी एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। बात करें अगर फ्रंट कैमरे की तो सोलह मेगापिक्सल का आपको एक सामने कैमरा देखने को मिल जाता है और अगर आप सामने से वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो आप यहाँ से भी फुल एच डी क्वालिटी में मैक्सिमम थर्टी एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। बैटरी स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो वो काफी अच्छी निकल के आती है because इसमें आपको फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी बैकअप तो मिलता ही है। इसके साथ आपको मिल जाती है एट्टी वाट की सुपर डार्ट चार्जिंग का सपोर्ट। सो आपका स्मार्टफोन जो होगा काफी जल्दी चार्ज हो जाएगा। सो ये तो रहे हमारी लिस्ट के फोर्थ स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस एंड फीचर्स। अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के लास्ट स्मार्टफोन की तरफ। तो लास्ट स्मार्टफोन हमारी लिस्ट का आता है Xiaomi Redmi K fifty i smartphone. यह स्मार्टफोन तकरीबन आपको चौबीस पच्चीस हज़ार का मार्केट में देखने को मिलता है, बट अगर आप सेल के दौरान इस स्मार्टफोन को लेते हैं तो कभी-कभी फाइव थाउजेंड तक का आपको इसमें बैंक डिस्काउंट देखने को मिल सकता है।
सो आप इस स्मार्टफोन को बीस हज़ार रुपीज़ में भी खरीद सकते हैं। अगर आप सेल का इंतजार कर सकते हैं तो कर लीजिएगा। बात करें अगर इस स्मार्टफोन के परफॉर्मेंस की स्पेसिफिकेशंस की, तो इस स्मार्टफोन में आपको मिल जाता है मीडियाटेक डायमेंसिटी 8100 का चिपसेट, जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और यहाँ पे भी आपको सिक्स जी बी की रैम सपोर्ट देखने को मिलती है। वहीं अगर इसके फोटोग्राफी फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको मिलता है ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप, जिसमें 64 मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल लेंस है जो कि एक प्राइमरी कैमरा है। 8 मेगापिक्सल का आपको एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस देखने को मिलेगा, 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो कैमरा और इसके साथ आपको एक बैक पे एलईडी फ्लैश देखने को मिल जाएगी। एंड अगर आप इस कैमरे से वीडियो को रिकॉर्ड करोगे तो आप मैक्सिमम 30 एफपीएस पर 4K quality में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं अगर इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो वो काफ़ी अच्छे निकल के आ जाते हैं, because इसमें आपको मैक्सिमम मिल जाता है 144 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट। सो आपको इस स्मार्टफोन में स्क्रॉलिंग का एक और अच्छा एक्सपीरियंस फील होगा जब भी आप फ़ोन को यूज़ करोगे। तो अगर डिटेल से बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस की, तो इसमें आपको मिलती है 6.6 इंचेस की एक आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले जो कि ten eighty into twenty four hundred sixty pixels की है और यहाँ पे भी आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है और रिफ्रेश रेट तो आपको 144 हर्ट्ज मिलता ही है। तो हाँ, आपको इसमें एक डाउन पॉइंट देखने को मिल सकता है because इसमें आपको एमोलेड नहीं बल्कि आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलती है। सो अगर आप एक एमोलेड डिस्प्ले वाला फ़ोन लेना चाहते हैं तो आप पीछे के स्मार्टफोन्स को चेकआउट कर सकते हैं। बट अगर आप बीस हज़ार के रेंज में इस स्मार्टफोन को परचेज करते हैं तो आप ये इस स्मार्टफोन को जरूर परचेज कर सकते हैं। बट अगर आपको इस प्राइस रेंज में इस स्मार्टफोन को परचेज करना है तो आप फोर्थ नंबर वाले स्मार्टफोन के साथ इस स्मार्टफोन को कंपेयर कर सकते हैं एंड कंपेयर में वो स्मार्टफोन विन कर जाएगा। सो आप उसी स्मार्टफोन को लीजिएगा। तो अगर बात करें इस स्मार्टफोन के बैटरी स्पेसिफिकेशंस की, तो 5080 एम एच की आपको यहाँ बैटरी देखने को मिलती है with 67 watt fast charging support. So overall battery की स्पेसिफिकेशंस तो काफ़ी अच्छी हैं। सो ये रहे टॉप 5 फ्लैगशिप स्मार्टफोन्स जो आपको देखने को मिलेंगे अंडर 25,000 अभी के टाइम पे। सो I hope कि ये वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा एंड काफ़ी कुछ आपकी जो कंफ्यूजन रही होगी वो दूर हो गई होगी। सो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल को दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली और नई इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए बाय बाय।